दोस्तों, ये तो हम सभी जानते हैं कि सिस्टम की स्पीड अगर हमें बूस्ट करनी है तो SSD का यूज करना चाहिए। अगर आपका सिस्टम सेटा सपोर्ट करता है तो सेटा SSD का यूज कीजिए, और अगर NVMe SSD support करता है तो NVMe SSD को यूज करना चाहिए। आपके पास ऐसा सिस्टम है जो NVMe SSD को सपोर्ट करता है, आप अपने सिस्टम के अंदर NVMe SSD upgrade भी करना चाहते हैं, लेकिन आप ये भी चाहते हैं कि आपकी जो पुरानी वाली Windows है वो आप इस NVMe SSD के अंदर Clone कर लें। NVMe SSD के लिए तो पैसे खर्च कर दिए, लेकिन क्लोनिंग के पैसे तो बचा ही सकते हैं। YouTube पे अगर आप copy Windows to SSD search करते हैं तो आपको रिजल्ट्स तो बहुत सारे मिलते हैं। ओह, मेरी वीडियो भी आती है सजेशन के अंदर, लेकिन इन सभी वीडियो के अंदर आपको hard drive to SATA SSD या फिर सेटा M.2 SSD के अंदर Windows को ट्रांसफर करना बताया है, लेकिन इनमें से कोई भी वीडियो NVMe SSD के अंदर Windows को ट्रांसफर नहीं करती है। अब इनमें से किसी भी मेथड से अगर आप NVMe के अंदर Windows को ट्रांसफर करेंगे तो Clone तो बन जाएगा, लेकिन आपका सिस्टम बूट नहीं होगा, क्योंकि जो पुरानी डिवाइस का बूट कोड है वो सेटा के लिए अवेलेबल है और आपने उसे NVMe में Clone कर दिया है, लेकिन फिर भी जो उसके अंदर बूट कोड है वो सेटा लेन का ही है। तो आपको पहले बूट कोड सेटा वाला हटाना होगा और NVMe वाला इंसर्ट करना होगा ताकि आपका सिस्टम NVMe से बूट हो सके। सुनने में सारी चीजें काफी ज्यादा टिपिकल लग रही होगी, but don't worry, I will do it for you. तो सबसे पहले आपको ब्राउजर ओपन करना है और ब्राउजर के ऊपर गूगल सर्च करना है हैसलियो, एंटर कर देना है। जो सर्च रिजल्ट आएगा हैसलियो डॉट कॉम की वेबसाइट आपको ओपन कर लेनी है। राइट हैंड साइड पे ऊपर की तरफ आपको मिलता है यूटिलिटी ऑप्शन, यहां से आपको जाना है बैकअप स्वीट के अंदर, क्लिक कीजिए और यहां पर बैकअप स्वीट को डाउनलोड कर लीजिए, एब्सोल्युटली फ्री है। सेटअप के ऊपर राइट क्लिक कीजिए, रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करके इसे ओपन कीजिए। अगर कुछ इस तरह की Windows ओपन होती है तो मोर इन्फो में जाइए और रन एनीवे पे क्लिक कर दीजिए। इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करते हुए सॉफ्टवेयर को अपने सिस्टम के अंदर इंस्टॉल कर लीजिए। सेटअप हमारा ओपन हो गया है तो हमें क्या करना होगा? क्या लगा था क्लोनिंग ऑप्शन को चूज करेंगे? नहीं, हमें आना होगा बैकअप के अंदर। तो सबसे पहले हमें सिस्टम का बैकअप तैयार करना होगा। तो यहां पर आता है सिस्टम बैकअप, क्लिक कीजिए। Windows से रिलेटेड जितने भी पार्टीशन होंगे वो ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो गए हैं। यहां पर जो डेस्टिनेशन है यहां पर आपको देना है सी ड्राइव के अलावा आप कोई सा भी ड्राइव यहां पर चूज कर सकते हैं। मैं फिलहाल यहां पे डी ड्राइव सेलेक्ट कर लेता हूं। ओके, और यहां पर आपको देना है टास्क नेम, तो मैं यहां पर देता हूं Windows बैकअप। ओके, और यहां पर जो तारीख आ रही है मैं इसे एज इट इज रहने देता हूं और इसके बाद सिंपल आपको प्रोसीड वाले बटन के ऊपर क्लिक कर देना है। आपके द्वारा बताए गए डेस्टिनेशन के ऊपर Windows का बैकअप बन जाएगा। ऑपरेटिंग सिस्टम के बैकअप का टास्क कंप्लीट हो गया है और इसके अंदर तकरीबन तीन मिनट का समय हमको लगा है। अब हमें इस NVMe SSD को सिस्टम के अंदर कनेक्ट करना होगा। इसके लिए सिस्टम को करना होगा पावर ऑफ। अभी जो फिलहाल Windows रन हो रही है वो इस SSD से रन हो रही है जो कि सेटा SSD है। अब हमें इस NVMe SSD को सिस्टम के अंदर कनेक्ट करना होगा।
इसके बाद जो हमने NVMe कनेक्ट की है इसका स्टेटस चेक करना होगा। तो दिस पीसी पे आएंगे, मैनेज में आएंगे, डिस्क मैनेजमेंट में आना है और यहां पर आपको ये पूछेगा एमबीआर सेलेक्ट करना है या फिर जीपीडी सेलेक्ट करना है। तो यहां पर आप इसे स्किप कर सकते हैं, कैंसिल कर सकते हैं। और यहां पर आप देख सकते हैं अब यहां पर 500 जीबी की जो NVMe SSD वो शो हो रही है। इसके बाद करना क्या है, आपको हैसलियो बैकअप स्वीट को राइट क्लिक करके रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करके इसे ओपन करना है। इस वार्निंग को तो हम कर देते हैं डोंट रिमाइंड मी अगेन और कर देते हैं इसे नो। अब आपको करना क्या होगा, आपने जो बैकअप लिया है इसे रिस्टोर करना होगा NVMe में। तो यहां पर हम जाएंगे रिस्टोर वाले ऑप्शन के अंदर और यहां पर आपको सेलेक्ट करना है ब्राउज इमेज टू रिस्टोर, इस पर आपको क्लिक करना है। और जिस भी लोकेशन पे आपने आपकी इमेज को सेव किया है, फिलहाल मैंने डी ड्राइव के अंदर किया था तो डी ड्राइव में एक्सेस करेंगे हम। ओके, तो इस वाली इमेज को आपको कर लेना होगा सेलेक्ट और सेलेक्ट करने के बाद आपको करना होगा नेक्स्ट। अब देखिए यहां पर आपसे पूछेगा डेस्टिनेशन, कहां आपको रिस्टोर करना है। ओके, तो यहां आपको आपकी NVMe SSD को सेलेक्ट कर लेना है। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है जो आपको करनी है वो ये, यहां पर आपको करना होगा यूनिवर्सल रिस्टोर ऑप्शन। ये जो ऑप्शन है इस पर आपको करना होगा टिक। ओके, इससे क्या होगा, इसका जो बूटिंग पाथ जो साटा पर है वो तो डिलीट हो जाएगा और एक ब्लैंक बूट पाथ ऐड हो जाएगा। जिस भी एनवायरनमेंट के अंदर आप इसे बूट करवाएंगे तो वह उसी एनवायरनमेंट के अंदर बूट हो जाएगा। सिंपल है। तो इसके बाद आपको करना है नेक्स्ट। अब जो आपके पहले के पार्टीशन जिस साइज के बने हुए थे उसी साइज के अंदर ये रिस्टोर होगा। ठीक है, आप देख सकते हैं। और ये जो बाकी का जो स्पेस इसके अंदर बच रहा है वो आपका अनअलोकेटेड स्पेस के रूप में आपको दिखाएगा। ये फ्री वर्जन की कुछ लिमिटेशन है, आप इसके अंदर पूरे पार्टीशन को as a C drive use नहीं कर पाएंगे, यानी कि आप सी ड्राइव के साइज को यहाँ पे बढ़ा नहीं पाएंगे। जो एक्स्ट्रा स्पेस होगा उसको आपको एक एक्स्ट्रा ड्राइव ही बनाना पड़ेगा। आप फ्री एडिशन यूज कर रहे हैं तो कुछ लिमिटेशन का तो हमें ध्यान रखना ही पड़ेगा। सिंपल है। इसके बाद आपको क्या करना है, प्रोसीड वाले बटन के ऊपर क्लिक कर देना है। आपने जो इमेज बनाई है वो अब NVMe के अंदर रिस्टोर होने लग गई है। बैकअप लेने में हमें फिर भी तीन सवा तीन मिनट लगे थे, लेकिन रिस्टोरेशन एक मिनट और पच्चीस सेकंड के अंदर कंप्लीट हो गया है। इसके बाद कर देना इसे फिनिश्ड। ओके, इसके बाद हम दिस पीसी पर राइट क्लिक करते हैं और वापस आते हैं मैनेज में। तो अब आप यहाँ पर पोजीशन चेक कर सकते हैं, जो हमारी ये जो 500 जीबी की NVMe है इसके अंदर Windows पूरी की पूरी ट्रांसफर हो चुकी है और ये जो हमारा पार्टीशन है ये अभी तक अनअलोकेटेड शो हो रहा है। तो अब हमें क्या करना होगा, इस NVMe से बूट करवा करके चेक करना होगा। तो इसके लिए हम करते हैं सिस्टम को शट डाउन। तो अभी तक हमारा सिस्टम इस वाली SSD से बूट हो रहा था, अब हमें बूट कराना होगा इस वाली NVMe SSD से। तो क्या करते हैं, हम इसको कर देते हैं डिस्कनेक्ट। ओके, सिस्टम का पावर ऑन करते हैं और ये चेक करते हैं कि अब हमारा सिस्टम क्या इस NVMe से बूट कर पाता है।
तो बूटिंग सीक्वेंस चालू हो गया है और आप देख सकते हैं हमारा सिस्टम सक्सेसफुली Desktop रेडी हो चुका है। दोस्तों, वीडियो में बताए गए ट्यूटोरियल को अगर आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगे तो आप 100% अपनी ओल्ड Windows को जो कि हार्ड ड्राइव है उसको NVMe में इजीली क्लोन कर सकते हैं। वैसे तो ये मेथड 100% काम करता है, लेकिन बाई चांस की बात है अगर आपके केस में ये काम नहीं कर रहा है, क्लोन करने के बाद सिस्टम आपका बूट नहीं कर पा रहा है NVMe से, तो चिंता मत कीजिए, ट्रबल शूटिंग मेथड भी मैं आपको बता देता हूं। तो सिस्टम को आपको रिकवरी मोड के अंदर लेके आना होगा। अगर आप Desktop का इस्तेमाल करते हैं तो आपको 3 बार रीस्टार्ट का बटन दबाना होगा, तब तक रिकवरी एनवायरनमेंट नहीं आ जाता। अगर आप Laptop का इस्तेमाल करते हैं तो पावर बटन से ऑन कीजिए और पावर बटन से ऑफ कर दीजिए। ये प्रोसीजर आपको तब तक फॉलो करना है जब तक रिकवरी एनवायरनमेंट नहीं आ जाता।
इसके बाद आपको सी एडवांस रिपेयर ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको ऑप्शन मिलता है ट्रबल शूट का, इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपको फिर से एडवांस ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सेटिंग मिलती है स्टार्टअप सेटिंग्स, इस पर आपको क्लिक करना है। अब इसके बाद हमें हमारे सिस्टम को सेफ मोड में स्टार्ट करवाना होगा। ओके कर दीजिए, हमारा सिस्टम एक बार रीस्टार्ट हो जाएगा और इसके बाद हमें ऑप्शन नज़र आते हैं जिसके अंदर चौथा ऑप्शन नज़र आता है अनेबल सेफ मोड का। इस वाले के लिए हमें क्या करना होगा, न्यूमेरिक के अंदर 4 नंबर प्रेस करना होगा। सिस्टम हमारा सेफ मोड के अंदर बूट होने लग जाता है। सेफ मोड में प्रॉपरली बूट अगर हमारा सिस्टम हो जाता है तो इसके बाद आपको करना क्या है, करना कुछ नहीं है, 100% टास्क आपका कंप्लीट हो चुका है। सिंपल है, आपको करना है अपने सिस्टम को दोबारा नॉर्मल मोड में स्टार्ट। इसके लिए स्टार्ट मेन्यू पे जाइए और रीस्टार्ट कर दीजिए और आप देखेंगे कि अब आपका सिस्टम नॉर्मल मोड में सक्सेसफुली बूट हो चुका है और कुछ ही देर के अंदर आपके सिस्टम का Desktop रेडी हो गया है। इसका मतलब 100% आपने अपनी Windows को NVMe के अंदर ट्रांसफर कर लिया है। कॉन्ग्रेचुलेशंस।
दोस्तों, इस अमेजिंग वीडियो के लिए लाइक बटन पर आपका हाथ तो ऑटोमेटिक चला ही गया होगा, नहीं गया है तो अब ले जाइए और लाइक कीजिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा क्योंकि हम यहाँ पर इसी तरह की अमेजिंग वीडियोस लेकर आते हैं। फिर मुलाकात होगी अगले वीडियो में किसी टेक्निकल टॉपिक के साथ, तब तक इजाजत दीजिएगा। गुड बाय, जय हिंद।